क्या फाइनल से पहले का फाइनल है ये? मतलब India versus South Africa at the Eden Gardens, मजा बहुत आएगा। पर HardikPandya सर वो रूल आउट हो चुके हैं, इस टूर्नामेंट में खेलेंगे ही नहीं। ये भारतीय उम्मीदों को लगा है बहुत बड़ा झटका, पर कुदरत का निजाम अभी भी चल रहा है, पाकिस्तान अभी भी जीवित है। I mean जीवित है, क्वालिफाई नहीं किया पर जीवित है। मैच में भी, टूर्नामेंट में भी रोमांच आ गया भाई, बात है। My11Circle presents Super Over in association with Probo में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और पूरा जरा ध्यान से देखिएगा क्योंकि पहला जो मेरी स्टोरी है वो उसको actually let's talk about India South Africa to begin with कि इस मुकाबले से क्या की जाए उम्मीद। इस टूर्नामेंट की सबसे दो बेहतरीन टीम्स, एक नंबर 1 पर है, दूसरी नंबर 2 पर है। एक भी मैच नहीं हारी है, दूसरी टीम मात्र एक मैच हारी है। एक टीम है जो जब पहले बैटिंग करने आती है तो वो 300, 350, 400 रन एकदम टाइम पास के लिए बनाती है। इस टीम से ज़्यादा शतक किसी और टीम ने नहीं जड़े हैं। अंडरलाइज इस टीम की बॉलिंग में कुछ अलग ही धार नजर आती है। एक मैच जो हारे थे वो रन चेज करते हुए हारे थे, एक बार फिर फंसे थे वो रन चेज करते हुए फंसे थे, पर other than that this team is an absolute unstoppable, मतलब जगरनॉट की तरह ये साउथ अफ्रीका। इनको कोई चोकर नहीं बोलेगा भाई साहब, जिसने बोला वो जोकर, जिसने इनको बोला चोकर वो बंदा है जोकर, ऐसा मैं कह रहा हूँ। थोड़ा सा राइम कर रहा था इसलिए। पर सामने है इंडिया, इंडिया से बेहतर कोई टीम है ही नहीं ऑनेस्टली। इस टूर्नामेंट में अभी तक कोई इस भारत से बेहतर नहीं खेला है। पहले बॉलिंग करते हैं तो बिलो पार स्कोर, बाद में बॉलिंग करते हैं तो 50-55 पे आउट, 125 पे out. I mean unbelievable performance है इस भारतीय टीम की, जिसमें कोई भी कमी आपको कहीं भी देखने से मिलती नहीं है। अब कोलकाता की अगर हम बात करें, अब इस पिच पे क्या पिछला जो मैच हुआ था ना वो थोड़ा सा ड्राई सरफेस था, अगर वैसा ही सरफेस रहता है तो स्पिनर्स का थोड़ा रोल ज़्यादा रहेगा। अगर सरफेस बिल्कुल ही वो मतलब थोड़ा सा हरियाली वाला दिख गया या हार्ड वाला दिख गया तो फिर फास्ट बॉलर्स के लिए मदद रहेगी। एक और इंटरेस्टिंग बात यह थी कि इवन दो ये ईस्ट ऑफ इंडिया में है लेकिन वहाँ ड्यू नहीं थी पिछले मैच में, तो हो सकता है कि इस मुकाबले में भी आपको ड्यू नजर ना आए। भारत को चाहिए कि वो टॉस जीत के बैटिंग कर लें, साउथ अफ्रीका को भी चाहिए कि वो टॉस जीत के बैटिंग कर लें। अब इंटरेस्टिंग तब हो जाएगा कि मान लो साउथ अफ्रीका बैटिंग कर जाए पहले और हम चेज करके कर जाएं, क्योंकि अभी तक चेज हमने बड़ा अच्छा से किया है, सामने वाली टीम ने बैटिंग पहले बड़े अच्छे से की है, तो वो भी हो सकता है। तो अगर साउथ अफ्रीका टॉस जीती तो बैटिंग करेगी, इंडिया टॉस जीती तो भी मुझे तो लग रहा है बैटिंग करेगी यार, बैटिंग कर लेंगी दोनों टीम्स, मुझे ऐसा लग रहा है, that's what I feel. चलिए अब जरा मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप जीत सकते हो 1 रुपए में 1 करोड़ रुपए, मतलब वो तक जीतने का आपके पास मौका रहेगा। My11Circle, my favourite sports fantasy app को आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके जब आप रजिस्टर करेंगे तो 1 घंटे के लिए आपको ये मेगा कॉन्टेस्ट मात्र 1 रुपये में ज्वाइन करने का मौका मिलेगा, सिर्फ 1 घंटे में। और वो उन लोगों के लिए जो मेरे लिंक से जाएंगे, तो मेरे लिंक से अगर आप जाओगे तो आपके लिए मौका बनेगा। और अगर मेरे कूपन कोड AAKASH23 का इस्तेमाल करोगे तो 20% extra on your first deposit भी आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा भी बहुत बड़े बड़े प्राइजेस हैं जो इस पूरे वर्ल्ड कप में आप देख सकते हैं, पा सकते हैं ऑन My11Circle. अब मैंने थोड़ी सी अपनी टीम भी बनाई है, प्रोविजनल 11 और मैंने बनाने का प्रयास किया है, थोड़ा मुश्किल होता है आजकल पर बना दिया। Quinton de Kock, Heinrich Klaasen, KL Rahul, विराट कोहली, रोहित शर्मा, अभी मैंने शुभमन का नाम नहीं डाला, हो सकता है रोहित की जगह डाल दूं, बट then Rohit gardens कहते हैं इस मैदान को। Marco Jansen, Aiden Markram, Marco को कोई हाथ नहीं लगाएगा, टीम में पक्का रहेगा। Jasprit Bumrah, Mohammed Shami, Kuldeep Yadav and Gerald Coetzee. ये डिफिकल्ट होने वाला है, तो ये मेरी प्रोविजनल 11 है। अब कप्तान उपकप्तान बाद में बनाऊंगा, क्योंकि आजकल ना इस टूर्नामेंट में कप्तान उपकप्तान एक्चुअली डिसाइड कर देते हैं, डिफाइन कर देते हैं कि आपका मैच कैसा रहेगा। पर आपका मैच कैसा रहे वो आप लिंक अगर आप डिस्क्रिप्शन में है आपके लिए, 1 घंटे में ज्वाइन किया तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि 1 रुपये में 1 करोड़ रुपए तक जीतने का अगर आपको मिल रहा है मौका, तो फिर मौका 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 कर लो, ले लो फायदा। मेरी तीसरी स्टोरी हार्दिक पांड्या की अनुपस्थिति। भाई साहब नहीं है, हार्दिक पांड्या नहीं है और हार्दिक पांड्या की रिप्लेसमेंट आए हैं प्रसिद्ध कृष्णा। नाउ सवाल रहता है कि प्रसिद्ध कृष्णा मतलब वो तो फास्ट बॉलर है, हार्दिक पांड्या तो ऑलराउंडर है। तो भारत ने एक चीज़ ये डिसाइड कर ली है कि देखिए हमारे 3 फास्ट बॉलर्स अच्छा कर रहे हैं, अब हम इस फिलॉसफी से दूर नहीं जाना चाहते हैं, तो वहाँ पे हमें बैकअप चाहिए। ऑलराउंडर के रूप में शायद वो एक बार सोच भी सकते थे, शायद ये एक बार सोच सकते थे कि यार क्या हम अक्षर पटेल की तरफ सोच लें, या फिर हम शिवम दुबे की तरफ सोच लें, या दीपक चाहर की तरफ सोच लें। ऐसा कोई नहीं सोचा। इन्होंने कहा हमें पूरा प्रॉपर फास्ट बॉलर चाहिए, तो हम तो 3 फास्ट बॉलर के साथ उतरने का फैसला कर चुके हैं। That's point number 1। और दूसरा पॉइंट जो प्रसिद्ध कृष्णा का चयन बताता है वो ये है कि भारत में कोई दूसरा ऐसा हार्दिक वाली स्किल सेट का प्लेयर नहीं है यार। तो किसी की तरफ भी आपने जाने की कोशिश नहीं की। आपने कहा मैं 6 बैटर से खेल लूंगा, मैं 3 फास्ट बॉलर और 2 स्पिनर के साथ खेलूंगा। I might be a batter short, पर यही हमारी फिलॉसफी है, यही हमारा सफलता का मूल मंत्र है भाई, कह दिया है। और ये बात भी सच है, let's be fair, जब ये टूर्नामेंट शुरू हुआ था तो हमने कहा था हार्दिक पांड्या वो एक ऐसी कड़ी है जो मतलब इररिप्लेसेबल है, बैटर को हटा सकते हो, बॉलर को हटा सकते हो, हार्दिक की जगह कौन आएगा? और जो विधि का विधान है भैया, हार्दिक की जगह ही आ गए हैं प्रसिद्ध कृष्णा, और हार्दिक की अनुपस्थिति खलेगी ज़रूर। अब देखते हैं कि कितना नुकसान होगा, I hope ना हो, अभी तक तो नहीं हुआ है, होपफुली आगे भी अच्छा ही होगा। अब इंडिया साउथ अफ्रीका के मुकाबले में Probo पे कुछ सवाल आए हुए हैं, तो पहला सवाल यही है कि अभी विराट कोहली 50 बनाएंगे। मुझे थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है इस मैच में विराट के 50 बनना, ऐसा मुझे लग रहा है, तो मैं कह रहा हूँ शायद नहीं बना पाएंगे यार। पर क्या मोहम्मद शमी पहले 4 ओवर में 1 विकेट चटकाएंगे? मुझे लग रहा है ये तो चटका देता है, पहली 4 बॉल में चटका देता है, तो ये तो अभी भी उसी रोम मतलब कहते हैं उसी लय में चलते रहेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। पर मैं अपनी ओपिनियन यहाँ दे रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे इसका फ़ायदा नहीं उठाऊंगा, फ़ायदा उठाऊंगा Probo पर। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आप भारत का एकमात्र सबसे बेहतरीन ओपिनियन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, जिसमें आप आसान से आसान सवालों के जवाब हाँ ना में दे सकते हैं। Cricket मैं देख लेता हूँ, आप अगर आप किसी और जगह इंटरेस्ट रखते हैं तो वो कैटेगरी आप चुन के वहाँ पर भी आप आसान सवालों को चुनकर उनका हाँ या ना में जवाब दे सकते हैं। और जीते हुए पैसों को आप अनलिमिटेड विड्रॉ कर सकते हैं गूगल पे, पेटीएम, फ़ोन पे, सबके ज़रिए। और 25 रुपये तक आपको मिलेंगे if you go with my from my description में जो मैंने लिंक डाला है। तो फिर इस पूरे विश्व कप में अपने ओपिनियन का इस्तेमाल करो, Probo करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में बाबा देख लो।
अब मेरी पांचवी जो स्टोरी है वो है ऑफ कोर्स पाकिस्तान को लेके। क्या बात है पाकिस्तान, हद है, वाह भाई वाह। टॉस जीत के बैटिंग का नहीं गेंदबाजी का फैसला करते हैं एकदम सपाट पिच पे, और सारे फास्ट बॉलर खिला लेते हैं कि भाई सारे हम फास्ट बॉलर खिलाएंगे, हमारा स्पिनर्स ऐसे ही हैं, हमारा शदाब वाइस कैप्टन हुआ करता था, उसामा मीर अच्छी डालता था, हम इफ्तिकार से 10 करा लेंगे, 100 शकील से करा लेंगे, बॉलिंग कोई नहीं हम नहीं करेंगे। तो कह रहे कर लो भाई। 400 रन खाए भाई साहब, 400 रन, जो एक समय पाकिस्तान की ताकत हुआ करती थी, which was basically their bowling, इस पूरे टूर्नामेंट में रही है वीकनेस, क्योंकि कितने रन खाए हैं यार, मतलब दिल खोल के। इसी मैदान पे 350 रन बनाए थे ऑस्ट्रेलिया ने, इसी मैदान पे 400 रन बना दिए न्यूजीलैंड ने, ये हैदराबाद के मैदान में श्रीलंका ने बनाए थे 350 रन। अगर इतने इतने रन खा रहे हो तो इसका मतलब बॉलिंग में तो दम नहीं है। और इस बार तो शाहीन शाह अफरीदी की बहुत पिटाई हुई, हारिस रऊफ की बहुत पिटाई हुई, और रऊफ की तो खैर बहुत ही पिटाई हो रही है इस पूरे टूर्नामेंट में, कमाल ही हो गया। मोहम्मद वसीम ज़रूर 4 विकेट चटका जाते हैं, he is good, उनके बॉल स्विंग होती है यार, he is got, अगर रिवर्स स्विंग हो रही है तो वहाँ उनका ज़रूर लाभ हो जाता है, पर अदर देन that bowling बहुत साधारण। और Rachin Ravindra player of the tournament है मेरे विचार में, इनसे बेहतर युवा खिलाड़ी कोई नहीं है। Player of the tournament from that stand point की the find of the tournament, इससे बेहतर किसी भी युवा खिलाड़ी ने नहीं किया इस पूरे टूर्नामेंट में। सो रचिन रविंद्रा, शुरू में डेवन कॉनवे, उसके बाद केन विलियमसन वापस आ गए यार। केन विलियमसन जब वापस आते हैं तो चोट लगती है भाई, खेलता है पहले मैच में रन, फिर चोट लगती है फिर खेलता है पहले मैच में run. Missed out on his century but he scored run यार, उन्होंने रन्स बनाए। रन्स तो एंड तक वो ग्लेन फिलिप्स और मार्क चैपमन ने भी बनाए, 400 पहुंच गए। लेकिन उसके बाद फ़खर ज़मान ने बैटिंग की यार, पिछले मैच में भी बड़ी तगड़ी बैटिंग की थी, 7 छक्के मारे थे। बैटिंग यहाँ पे भी उन्होंने बहुत तगड़ी की और बहुत छक्के मारे। और बारिश वारिश के चलते थोड़ा सा DLS का टारगेट कम हुआ, चीज़ें बदली। अब कह सकते हो कि 400 रन तो शायद नहीं चेज़ होते, कहाँ ही होते हैं चेज़ रन, पर not Pakistan fault right. उनको जितने ओवर खेलने को मिले, जो नियम थे उसके अनुसार वो आगे थे, क्योंकि उन्होंने विकेट नहीं गंवाया था। इनफैक्ट अच्छे खासे मार्जिन से आगे थे and the better team on the day actually won. थोड़ा सा भाग्य का साथ ज़रूर मिला है, पर भाग्य फिर भी अपने हाथ से बनाना पड़ता है, लिखनी पड़ती है वो तकदीर अपनी, और उसके लिए फ़खर ज़मान की तारीफ़ करनी पड़ेगी, क्योंकि जिस तरीके से वो खेला ना बंदा, क्योंकि दूसरे एंड में तो बाबर रना बॉल ही चल रहे थे, पर इस बंदे ने कमाल ही बैटिंग की है, मतलब धमाल ही बैटिंग की है। इसको ड्रॉप क्यों किया था भाई? हेलो, ड्रॉप क्यों किया था बताओ ज़रा, बता दो बता दो। अच्छा, इसके बाद ना मैं जा रहा हूँ, मेरा एक दूसरा दोस्त है, उसका नाम आप बताना क्या रखना चाहिए हम उसका नाम। वो अब इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के मैच का Review जो है मैं अपने दोस्त से कराता हूँ, वो दिखाता हूँ।
इंग्लैंड एक और मुकाबला हार गया है। डिफेंडिंग चैंपियंस कुछ भी डिफेंड करने में या चेज करने में आजकल कामयाब हो नहीं पाते हैं। ऑस्ट्रेलिया को बैटिंग के लिए पहले आमंत्रित किया गया था, क्योंकि कह रहे थे कि बाद में ड्यू बहुत आएगी। ड्यू का तो पता नहीं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया को 286 रन पर रोकने के बावजूद मुकाबला जीतने में असमर्थ रहा डिफेंडिंग चैंपियंस इंग्लैंड।
शुरुआत अच्छी हो गई थी गेंद के साथ। स्टीवन स्मिथ ने जरूर 44 बनाए, मानस लाबुशेन ने 71, ग्रीन के 47, स्टोइनिस के 35, 286 का था लक्ष्य। बहुत बड़ा टोटल तो नहीं था, लेकिन उसके बाद विकेट्स रेगुलर अंतराल पर गिरते रहे। डाविड मलान ने 50 बनाए, बेन स्टोक्स ने एक धीमी 64 रन की पारी खेली, मोइन अली ने मैच को थोड़ी देर के लिए जीवित जरूर रखा, लेकिन अंत में जैम्पा की 3, कमिंस की 2, हेजलवुड की 2 और मिचेल स्टार्क की 2 विकेट्स। बहुत भारी पड़ा ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड पर। ऑस्ट्रेलिया भी अब क्वालिफिकेशन के बिल्कुल बगल में खड़ा है और इंग्लैंड खैर वो तो इस टूर्नामेंट में लापता है।
आज के लिए वैसे मेरे पास इतना ही है। Please like share subscribe comment, notification घंटी। My11Circle का लिंक यहाँ पर है, Probo का लिंक यहाँ पर है, जियो सिनेमा पे हैशटैग AakashVani देखिएगा, वहाँ पर सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की मन में पूरी कहानी की है। बड़ा अच्छा शो है हमारा, हम सब चीज़ें कवर करते हैं, तो उसके लिए आप वहाँ जाइए। अभी आज के लिए इतना ही है।